नमस्कार में डप्टर शालिनी राकेश आज तो हदी होगी माननिय मोदी जी के नेतरत में उत्तरवरदेश सरकार ने गन्ना किसानों के लिए इतना भारी भरकम एलान कर दिया है कि सडकों पर किसान आपको नाचते काटे हुए दिखाई दे रहे हैं आज यूपी के किसानों के घरों में हल्वा पूरी बनाई जा दे हैं आप जानना चाहते हैं क्यों क्योंकि योगी सरकार ने गन्ने पर पांच रुपे बढ़ा दिये हैं वा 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 क्या कमाल कर दिया है क्या योगी सरकार पिछली सरकारों से कमजोर सरकार है क्योंकि पिछली सरकारों ने भी गन्ने पर पचास रुपे बढ़ा दिये हर्याना सरकार में भी जो गन्ने का रेट है वो उत्तर परदेश से जादा है ऐसी क्या बात है कि उत्तर प्रदेश के अंदर गन्ने के रेट सबसे कम है क्यों क्या यहां का किसान सबसे ज़्यादा स्रमर्द किसान है क्या वो संपन है उसके लिए बिजली भी सबसे ज़्यादा महंगी दी जाती है क्यों, क्या उत्तर प्रदेश में बिजली सोने के तारों से चल करके आती है, क्या ऐसा कारण हो गया है कि उत्तर प्रदेश में हर चीज महंगी है, कारण जानना चाहते हैं, मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि यहां पर धर्म की अफीम सूम करके यहां का किसान भी सोया था, य बोड़े ही दिनों में सबका नंबर आने वाला है और पांच रुपे बढ़ाने के लिए मोधी कैबिनेट के पांच-पांच मंत्रियों ने आकर के एलान किया आप लोगों को शर्म नहीं आती कि पांच रुपे बढ़ाने के लिए आप उसके इतने सारे फायदे गिना रहे हैं और अब दोबारा से थैंक्यू मोधी जी के पोस्टर चपवाए जाएंगे और पांच रुपे बढ़ाने के उपर कम से कम पांसो रुपे का तो उस पोस्ट पर खर्चा ही आजाएगा और प्यूश गोईल जी तो बता रहे हैं कि इससे जो पांच रुपे बढ़ाए गए हैं उससे तो किसानों की हालात बहुत अच्छे हो जाएंगे इतनोल का प्रोडेक्शन भी बढ़ जाएगा चीनी का निर्यात भी हो जाएगा जैसे पांच र पुराने कपड़ों में मेला कुछला सा दिखाई देने वाला ही किसान होता है संपन किसान तो होना ही नहीं चाहिए क्योंकि अगर पढ़ेगा लिखेगा अपने बच्चों को पढ़ाएगा नोक्री की मांग करेगा उसको गरीब ही रहने दो आपने जो पांच रुपे की गान फार्म दी यह जा जविए जब की गण्ने की पेमेंट पे सिर्फ आपने बढ़ोतली की गदिया उस पांच पskin उस भी किसान की आएं जो है वह भी वह जो है यह बनल्स जाएगी भी गव्लस घर खरा है किसांद को माला और क्या चीज उसके लिए सस्ती है क्या आप उसको जो आप सड़के बनाई जा रही है उन पर क्या वो टोल नहीं देता है हर चीज उससे वसूली जाती है किसाम अब आपको सबक सिखाने के मूड में आ गया है क्योंकि उसको भी समझ में आ चुका है कि इतनी कमजोर सरकार किसी भी सरकार ने बिजली के रेट इतने जादा नहीं किये थे किसी भी सरकार ने डीजल के रेट इतने जादा नहीं बढ़ाये थे और किसी भी सरकार ने इतना कम मूल्य गन्य पर नहीं बढ़ाया था और उसका इतना जादा गुंगान और पिछले तीन सालों में या यू किमत पांच रुपे बढ़ाई है उस पर आप ये सोचते हैं कि किसान जो है वह आपको जोली बर करके बोड़ दे देगा अब किसान की जो बच्चे हैं वह तो आप सोने की थालियों में खाना खाएंगे आप इस बार आईए तो सही गाउं के अंदर किसान आपको गाउं के अ ना सिंगासन बनाता भी है और अगर ये किसी को मन से उतार देता है तो उसको फिर पातालों में पहुचाने की हिम्मत भी किसान ही रखता है ध्यान रखिएगा किसान की भावनाउं से खिलवार करने वाला कभी इस देश में जञड़ा दिन तक चल नहीं पाया है और ये तो वही बात हो गई कि बहुत चुक्रिया, बहुत महरबानी की हुजूर ने गन्ने पर पांच रुपे बढ़ाए वह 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 आपका कुछ नहीं हो सकता है क्योंकि आपको तो पता है कि आप दोबारा से हिंदू मुसलिम करेंगे हिंदू मुसलिम आपने करना भी शुरू कर दिया है, राम मंदीर, राम मंदीर, 370, जैश्री राम, इनी सब चीजों के चक्कर में किसान दुबारा से अपनी आये को भूल जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि अब किसान की जेव में पैसे नहीं रह गए हैं और जब पैसे नहीं रह गए हैं, तो क्या उसके खर्चे कम हो गए हैं, अगर वे बिजली का बिल नहीं दे पाता है, तो उसकी डोरी तक काट ली जाती है, किसान नहीं बूला है कि आपने उसके साथ कितनी निर्दिता की है, आज 9 मही में किसान अंदोलन को चलते हुए हो हैं, लेकिन आपने उनकी एक भी बात नहीं सुनी है, इस बार ये किसान आप से बदला लेने को तयार बैठा है, जैहिंद